हेलो गाइस तो आज हम लोग NDA airforce navy के लिए मैथ्स के डिफरेंशिएशन के क्वेश्चंस देखेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है जो इजी ट्रिक में कैसे करेंगे। तो जैसे डिफरेंशिएशन आए साइन एक्स डिग्री का, एक्स डिग्री यहाँ पे दिया हो तो उसको हम लोग कुछ नहीं करेंगे। बेसिकली हम लोग देखेंगे साइन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, कॉस एक्स। साइन एक्स जो ये होगा, डिग्री को नहीं देखेंगे, साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कॉस एक्स डिग्री लिख देंगे। कॉस एक्स हो गया, साइन एक्स का कॉस एक्स, और एक्स यहाँ पे pi upon one eighty, pi upon one eighty ये लगा देंगे बस। पाई अपॉन वैसे इसका डिफ्रेंशिएशन करके पाई अपॉन वन एट्टी लिख देंगे। और जैसे कॉस एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, कॉस एक्स का, कॉस एक्स का होता है minus sine x, minus sine x degree हो गया इतना। अब इसके बाद हम लोगों को बस एक स्टेप और लिखना है, pi upon one eighty multiply कर देना, बस सिर्फ इतना लिखना है, एक बाद हमारा आंसर आ जाएगा ईजिली, कोई ट्रिक नहीं। और जैसे cot x degree, cot x का क्या होता है, minus cosec square x होता है, minus cosec square x degree, x degree तो लिख दिया, उसके बाद पाई अपॉन वन एट्टी भी लिख देंगे, तो यही सब पूरा ये हमारा हो जाएगा आंसर। और जैसे d upon d x tan x का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, sec square x, sec square tan x, भाई सेक स्क्वायर एक्स होता है टेन एक्स का एक्स डिग्री, डिग्री को याद रखिएगा। फिर इसके ऊपर पाई अपॉन वन एट्टी का मल्टीप्लाई वन एट्टी का, और इस तरह आपका आंसर आ जाएगा। कोई भी क्वेश्चन हो इस फॉर्मेट में तो इसको कर सकते हैं। साइन एक्स डिग्री है तो उससे कोई टेंशन की बात नहीं है। वैसे अगर ट्वेल्व से करेंगे तो आपको कंसाइज करना पड़ेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। साइन एक्स डिग्री ऐसे हो जाएगा आपका क्वेश्चन।